अब आत अर्विन केजरिवाल की कर लेते हैं आपकारी नीती में कथित गोटाले से जुड़े मनी लाउंडरिंग मामले में गिरफतार मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल 28 मार्च तक प्रवर्तर निदेशालय यानी ED की हिरासत में रहेंगे इस दोरान वो हर एक चीज जो उने मिलती रहेगी जो उनकी स्वास्त संबंधी समस्याओं के लिहास से जरूरी है हफ्ते भर की हिरासत में केजरिवाल के लिए दिन के 24 गंटों में से एक घंटा ऐसा भी होगा जो पत्नी परिवार और वकीलों के साथ बीटेगा स्पेशल जज पीसी एक्ट कावेरी बावेजाने आम आदमी पार्टी यानि आपके राष्टर संयोजग को शुकरवार को ईडी की रिमान में भेशते हुए इस बारे में निर्देश जारी किये रिमान आदेश के मताबिक केजडिवाल से जहां भी पूछताच की जाए वो जगे सीसी टीवी से कवर्ड होनी चाहिए यानि पूरी पूछताच सीसी टीवी कवरिज उसकी होगी और पूछताच से जुड़ा हर एक बात जो होगी वो सीसी टीवी फुटेज में सुरक्षित रखा जाएगा जैसा कि सुप्रीम कोट ने परमवीर सिंग सैनी बनाम भल जीट सिंग मामले में दिशा निर्देश जाली किये थे हिरासत के दौरान के इजरिवाल अपने वकील मौमद इर्शाद और विवेक जैन से रोज़ाना आदे गंटे के मलाखाद कर सकते हैं CRPC की धारा 41D के प्रावधानों के तहद दी गए इस मंजूरी के वक्त शाम 6 बजे से 7 बजे का एक समय ताय किया गया है आम आदमी पार्टी प्रमुख को इस दौरान आदा गंटा पत्नी सुनीता के जरिवाल और पड़िवार के सदस्ये जैसे कि उनके पी ए विभव कुमार से मलाखाद के लिए मिला हुआ है कोट ने काए CRPC के सेक्शन 41D के तैत आरोपी अर्विंद के जरिवाल को अपने वकील मोहमद इर्शाद और विवेक जैन से शाम 6 बजे से 7 बजे तक मिलने का समय दिया गया है यानि इसी दोरान वो मिल पाएंगे वही अर्विंद के जरिवाल को कोट ने रोजाना आदे घंटे उनकी पतनी सुनीता के जरिवाल और नीजी सची विभव कुमार से मिलने की अजाज़त दी है आपको बता दें अर्विंद के जरिवाल हाईपर ग्लेसेमिया नाम की बीमारी से ग्रस्त हैं उनकी तरफ से एक अप्लिकेशन कोट में दाखिल की गई थी कि उन्हें जरूरी दवाओं के साथ-साथ उपचार के हिसाब से घर का खाना खाने की अजाज़त दी जाए अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें